नमस्कार, मैं हूं ankitsingh और आप देख रहे हैं kisan tak। और आज हम आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका उपयोग लोग मीट के तौर पे तो करते हैं और सबसे बड़ी खासियत ये होती है उसके मीट में कि चिकन और मटन दोनों का स्वाद उसके मीट में पाया जाता है। लेकिन इसके साथ ही मत्स्य पालन में भी काफ़ी वो मददगार साबित होता है और भी बहुत कुछ चीज़ों में वो जो पक्षी है वो बहुत ही कारगर साबित होता है। तो पूरी जानकारी जो देंगे हमारे साथ हैं डॉक्टर मनमोहन सर, और सर से पूरी जानते हैं कि वो पक्षी कौन सी है और जो सस्पेंस है उस पर्दा, उस सस्पेंस का पर्दा सर के जरिए उठाने का हम प्रयास करेंगे। जी सर,
धन्यवाद। <clears throat> ये देखिए, ये जो पक्षी है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, टर्की, ये बेसिकली जो मेलियाग्रिस जो इसका प्रजाति है उससे ये बिलोंग करता है।
हम्म। जी जी
ये बेसिकली पहले जो है ये गेम बर्ड के रूप में गे, गेम बर्ड के रूप में ये पहले विकसित हुआ था, लेकिन आज के परिदृश्य में ये जो है अब अंडा पालन और मांस पालन दोनों के लिए काफ़ी बेहतर माना जा रहा है।
जी सर। हम्म,
क्योंकि जहाँ तक इसमें कहा जाए कि पोल्ट्री से अगर इसको तुलना किया जाए तो एक तरह से कह सकते हैं कि जो प्रोटीन कंपोनेंट है इसका, मीट का, या जो क्वालिटी है वो उससे कहीं कोई कम नहीं है।
हम्म,
हाँ, बात यह है कि इसके विकास होने में थोड़ा समय ज़रूर लगता है, लेकिन जो क्वालिटी है वो उसमें कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता है। इसमें कुछ सारी बहुत सारी विशेषताएं भी हैं। उसमें जैसे हम लोग इसके बेसिकली इसको समझने के लिए क्या है ना, इसके ओवरव्यू को थोड़ा जानना होगा कि आखिर इसका पालन किसान भाई जो कभी नहीं किए हैं या पहली बार आज कैमरे पर देख रहे हैं तो उनको समझना होगा कि आखिर इसको कैसे स्टार्ट किया जा सकता है, आखिर इसमें क्या-क्या होना चाहिए। तो बेसिकली सबसे पहले हम लोग समझें कि ये जो टर्की है ये मुख्यतः जो हमारे देश में पाई जाती है, ये मुख्यतः तीन नस्लों की हो, होती है जो हमारे देश में एक दो नस्ल यहाँ पर भी डेवलप किया गया वैरायटी, उसके उसके बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं। पहला जो नस्ल है उसके बारे में हम आपको बताएं तो ये एक ब्रॉड ब्रेस्टेड ब्रॉन्ज नाम से एक इसका एक नस्ल है। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है ब्रॉन्ज, लेकिन ये ब्रॉन्ज कलर का होता नहीं, ये ब्लैक होता है, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है। दूसरा होता है ब्रॉड ब्रेस्टेड वाइट। इसका जो <clears throat> इसका जो कलर है ये आपका बेसिकली वाइट कलर का होता है। इसके जो पंख है, बेसिकली इसका नाम जो है इसके पंख के आधार पर दिया जाता है। और जो यहाँ तक बात है, जैसे नाम से पता चलता है ब्रॉड ब्रेस्टेड, मतलब जो छाती होती है वो चौड़ी होती है नर के केस में, तो इसके आधार पर इसका नेमिंग किया जाता है। और तीसरा है बेल्ट्स विले स्मॉल वाइट, ये भी वाइट कलर की होती है, लेकिन इसका साइज जो होता है कॉम्पेरेबल उससे थोड़ा कम होता है। और एक चौथा नस्ल है जो हमारे यहाँ साउथ इंडिया में डेवलप किया गया नंदनम, नंदनम के नाम से। ये हमारे जो जलवायु है, साउथ इंडिया की जो जलवायु उसमें बहुत अच्छा, अच्छे तरीक़ा से इसको पाला जा सकता है और काफ़ी ग्रोथ इसका वहाँ पर देखा गया है। बहुत सारे इसके छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जिसको कि हमें ध्यान रखना चाहिए। उसमें से है कि जो आखिर इसका चूजा जो है ये कहाँ <clears throat> किस साइज़ का मिलेगा, क्या इसका बॉडी वेट होता है, अंडा क्या का क्या वजन होता है, कब अंडा देना चालू करती है, ये सारी चीज़ को जानना पड़ेगा। जो किसान भाई है जो पहली बार करना चाह रहे हैं इसके बारे में थोड़ा सा ध्यानपूर्वक समझेंगे तो अगर बात किया जाए इसके अंडे की, तो जो एक अंडा, जो नॉर्मल एक मुर्गी का अंडा होता है, वो आपका बावन ग्राम से स्टार्ट होता है। बावन से पचपन ग्राम, तीन तीन कैटेगरी में उसको बांटा जाता है। बावन ग्राम से पचपन ग्राम, पचपन से अंठावन ग्राम, अंठावन से एबव, स्मॉल, मीडियम और लार्ज, इस इस हिसाब से बांटा जाता है। तो इसका अगर एवरेज अंडे का वेट का बात किया जाए तो ये लगभग पैंसठ ग्राम का होता है। ये उससे थोड़ा सा डिफरेंट इसको बनाता है क्योंकि साइज़ इसका थोड़ा ज़्यादा है। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात है, चूँकि बर्ड का साइज़ ज़्यादा है तो उसके अकॉर्डिंग इसका अंडा का साइज़ ज़्यादा होता है। जैसे ईमू ईमू का अगर बात किया जाए तो उसका अंडा का वजन जो है लगभग 400 ग्राम के आसपास होता है, साढ़े चार सौ ग्राम के आसपास। तो इसका जो है अंडा का साइज़ थोड़ा ज़्यादा होता है। पहली बात ये हुई। दूसरी हुई कि जो चूजे होते हैं, चूजे का वजन, जो जन्मजात जो चूजे हैं उनका वजन लगभग पचास ग्राम हो, पचास ग्राम के आसपास होता है। और बात किया जाए कि अगर हम लोग इसको पालना चाह रहे हैं तो किस अनुपात में रखें ताकि जो है मेरा आगे फार्म विकसित हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस इसको जानने के लिए सबसे हम लोग एक बेसिक फंडा है कि वन इस टू फाइव के रेशियो में रखना चाहिए, अर्थात पाँच मादाओं पर एक नर को हम लोग को रखना चाहिए, ताकि जब ये यौन परिपक्वता अपना जब अचीव कर ले, गेन कर ले, तो उस समय क्या हो, फिर जो अंडे उत्पन्न हो इससे वो आपके क्या कहते हैं उसको, निषेचित अंडे हो, ताकि आगे जो है इससे पुनः टर्की प्राप्त किया जा सके, टर्की के चूजे को प्राप्त किया जा सके। ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और जैसा कि फूड फीड इफिशिएंसी रेशियो है, तो जो स्मॉल होते हैं उसमें थोड़ा सा कम ही होता है, होना भी चाहिए, और जैसे जैसे बढ़ता है वैसे एफसीआर इसका बढ़ने लगता है। उसके बाद हम लोग इसका बात करें तो जो एज एट मैच्योरिटी, मतलब कितने दिन में ये मैच्योर हो जाती है, कितने दिन में अंडे देने लगती है, तो बेसिकली ये तेरह से चौदह सप्ते में जो इसके मेल है, तेरह से चौदह सप्ते में ये मैच्योर हो जाते हैं और मार्केटेबल एज में आ जाते हैं। मार्केटेबल एज आने तक इनका जो बॉडी वेट होता है वो लगभग साढ़े तीन से चार के जी तक हो जाता है, जिस केज में इसको हम मार्केट में उतार सकते हैं मांस के रूप में। फिर बात करें अगर इसके फीमेल की, तो फीमेल में थोड़ा सा एक दो वीक का अंतराल होता है, लगभग पंद्रह से सत्रह वीक में ये मैच्योर हो जाती है मार्केट में आने के लिए। और उस समय जो बॉडी वेट होता है उसका वो लगभग साढ़े पाँच से सात के जी तक का हो जाता है। उसके बाद हम अगर बात करें इसकी <clears throat> भोजन की, इसको मतलब किस सिस्टम में पाला जाए, कैसे रखा जाए, तो इसमें बेसिकली जो दो तीन सिस्टम है जिसमें हम लोग रख सकते हैं, उसमें एक फ्री रेंज सिस्टम होता है, दूसरा एक्सटेंटिव इंटेंसिव सिस्टम होता है। अभी जो हम लोग देख रहे हैं इसको एक केज में रखा गया इंटेंसिव सिस्टम में। फ्री रेंज सिस्टम में हम लोग जो जो किसान फार्मर हैं जो अपने गांव में पालना चाह रहे हैं अपने घर में, वो लोग फ्री फ्री रेंज सिस्टम में रखते हैं। दोनों सिस्टम का अपना अपना बेनिफिट है, अपना अपना ड्रॉबैक है। इसको किसान भाइयों को समझना होगा कि हम लोग किस आधार पर अपने यहाँ पाल सकते हैं। अगर हम लोग किसान भाई हैं, अगर अपने गांव में पाल रहे हैं, तो हम उनसे सलाह देंगे कि आप लोग इनको जो है फ्री रेंज सिस्टम में पालिए। फ्री रेंज सिस्टम में पालने से क्या होता है कि आपको जो कॉस्ट होता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है, जो फीड कॉस्ट होता है, वो फिफ्टी परसेंट तक घट जाता है। उसका एक जो सिंपल सा एग्जांपल है, फ्री रेंज सिस्टम में क्या होता है, मुर्गियों को हम लोग एक निश्चित अनुपात के बाड़े में उनको रख देते हैं, सॉरी टर्कियों को। वहाँ पर क्या होता है, चूँकि ये टर्की क्या होती है, जो इंसेक्ट होता है, जो अर्थवॉर्म होता है, जो केचुआ होता है, जो आपका घोंघा है, स्नेल्स है, जैसे छोटे छोटे जो जीव जंतु हैं उनको आसानी से पिक करके ये लोग खा लेते हैं और वो प्रोटीन का अच्छा सोर्स होता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, फीड कॉस्ट आपका कम हो गया, उनको न्यूट्रिशन भी वहाँ से मिल रहा है और अपना ये बॉडी वेट गेन कर रही है। तो कम लागत में, या कहा जाए तो बहुत कम लागत में ये अपना बॉडी वेट अच्छे तरीके से गेन करे, क्योंकि इनको प्रोटीन का सोर्स मिल रहा है और जो है जो हम लोग को चाहिए इनसे ग्रोथ वो हमें प्राप्त हो जा रहा है। एक ये बात हो गई। तो फ्री रेंज सिस्टम भी जो है वो भी काफ़ी बेहतर माना जाता है।
जी सर, इसके बीच में सर मैं रोकना चाहूँगा और मैं जानना चाहूँगा कि सर ये जो कहा जाता है कि इसका चिकन और मटन दोनों का स्वाद होता है और साथ ही साथ मछलियों में ये किस तरह से मछली पालन जो कर रहे हैं उनको ये किस तरह से मददगार साबित कर सकता, मददगार साबित हो सकता है हमारे पशुपालक भाइयों के लिए?
ये एक <clears throat> जो जो किसान भाई पहले से पशुपालन इसमें जुड़े हुए हैं और कुछ रिसर्च फाइंडिंग्स हैं, उनके आधार पर ऐसा देखा गया है कि अगर आप मुर्गी पालन सॉरी मत्स्य पालन कर रहे हैं और साथ में अगर आप एक दो turkeys को भी साथ में रखते हैं, चूँकि इसका जो वॉइस होता है ना, जो क्लकिंग वॉइस है, उसका पिच काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उस कंडीशन में और ये इनका क्या है कि ये एक बार में एक सुर में आवाज़ लगाती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, अगर ये उनके सराउंडिंग में चारों तरफ घूम रही है और एक बार में अगर आवाज़ लगाए तो जो मछली है, जो हमारे जो फिशेस हैं, उसमें एक तरह का जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है, जिसके कारण क्या होता है, वो जहाँ एक जगह पर अगर एकत्रित हो गई है तो वो पूरे पॉन्ड में फैल जाती है, जिसके कारण क्या होता है, जो ऑक्सीजन कैपेसिटी होता है या जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसका कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, जिससे क्या होता है, जो मत्स्य जो हमारी मछली है उसमें ग्रोथ रेट में फ़ायदा देखा गया है। तो ये एक एडिशनल बेनिफिट है जो किसान भाई इंटीग्रेटेड farming कर रहे हैं या फिर साथ में उसको चला रहे हैं।
सर ठंडी में अगर विशेष तौर से देखा जाए तो मछलियाँ कहीं ना कहीं एक एक जगह पे आ, मतलब रहती हैं, तो उसमें ये काफ़ी मददगार।
बिल्कुल हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल लाभकारी साबित हो सकता है। ये बिल्कुल रिसर्च फाइंडिंग, ये जो बेसिक फाइंडिंग्स, ये जो फाइंडिंग्स है, ये आपका मतलब ट्रायल के बेसिस पे देखा गया कि हाँ ऐसा होता है, इसी कारण इसका एक एडिशनल एडवांटेज इसको हम लोग कह सकते हैं।
एडवांटेज।
ये ये जो हम आपको देख रहे हैं, एक चीज़ हमको बताना चाहेंगे इसके जो उधर लास्ट वाले में चलिए, इसमें जो देख रहे होंगे जो कैरेक्टर है इसका, जो शेप साइज देख रहे हैं, ये तो अभी खैर फुली मैच्योर नहीं है।
जी जी।
जो फुली मैच्योर है उसमें देखिए आप जो जो इनका पंख है वो देखिए कितना बेहतरीन तरीका से खुला हुआ, और आगे जो है उसको स्नूड बोलते हैं, जो हम लोग जो देख रहे हैं जो चोंच टाइप का होता है, वो जैसे जैसे मैच्योर होने लगती है उसके बाद वो स्नूड का रूप ले लेती है, उसको हम लोग स्नूड कहते हैं।
हम्म। जी जी।
और आगे जो नीचे गर्दन के पास जो लटक रहा है उसको वैटल कहा जाता है। ये इसकी खासियत है, जिसके कारण कि पहले इसको गेम बर्ड के रूप में हम लोग यूज़ करते थे, लेकिन धीरे धीरे उसको समझ में वैज्ञानिक पद्धति द्वारा जब इसको अपनाया गया, फिर समझ में आया कि इसको हम लोग एज ए मीट पर्पस या फिर एक पर्पस भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अगर इसका एक कैपेसिटी का बात किया जाए तो साल में लगभग अस्सी से सौ अंडे देती है ये, जो कि लार्ज बर्ड होने के कारण एक कैपेसिटी इसका कम है, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है।
जहाँ तक बात किया जाए टेस्ट की, अगर इसके मीट के टेस्ट की बात की जाए तो टेस्ट में काफ़ी बेहतरीन है। आप लोग चाहें तो बिल्कुल इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आजकल बॉयलर का प्रचलन चल रहा है। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बॉयलर ठीक नहीं है, बॉयलर तो बहुत अच्छा है, ये इंडस्ट्री के रूप में फैला हुआ है, लेकिन इन सब चीज़ों को भी आगे बढ़ाने की आवश्यकता है।
मीट में क्या जो बातें कही जाती हैं कि चिकन और मटन दोनों का स्वाद सही है या मतलब
हम्म। बिल्कुल टेस्ट का बात, बिल्कुल टेस्ट का बात, टेस्ट इसलिए बोला जाता है ना क्योंकि ये इसको बेसिकली फ्री रेंज सिस्टम में पाला जाता है, और जो भी बर्ड फ्री रेंज सिस्टम में पाला जाएगा या फिर हम लोग एक्सटेंसिव सिस्टम उसको पालते हैं तो उसमें क्या होता है, जो उसको फ्रीली मूवमेंट करने का मौका मिलता है। फ्रीली मूवमेंट में वो क्या होता है, नेचुरल रिसोर्सेज और जो हम लोग बाहर से उसको खाना दे रहे हैं, दोनों का टेस्ट उनके पास आता है। और जहाँ तक कैल्शियम का सोर्स है वो एडिशनली प्रोवाइड किया जाता है, तो क्या होता है, जो मीट है उसका क्वालिटी बढ़िया होता है।
आखिरी सवालों में सर ये सवाल है कि मुर्गी पालन कोई हमारा साथी देसी मुर्गी पालन कर रहे हैं, चाहे वनराज कर रहे हो चाहे ग्राम प्रिया का कर रहे हो, तो उसमें ये जो है टर्की किस तरह से एक मतलब सफल काम कर सकता है?
जी जी। बन राजा। हम्म। हम्म देखिए, आप जो भी farming कर रहे हैं उसको आप कंटिन्यू कीजिए। मेरा कहने का मतलब आशय ये है कि आप उसके साथ साथ एडिशनली इसको आप कर सकते हैं। एडिशनली इसको कीजिएगा तो ये एक आपको एक्स्ट्रा एडवांटेज देगा, क्योंकि क्या है, आपका सेटअप ऑलरेडी किया कराया है, उस बीच में आप इसको इसको फीडिंग में भी बहुत ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप जो मार्केट में जो फीड मिलता है, जो पेलेट का फॉर्म में आता है, आप उसको डायरेक्ट परचेज करके इसको खिला सकते हैं। ये बेसिकली बहुत ज़्यादा इसमें कोई ख़ास अंतर नहीं है, ठीक है।
तो सर ये कह सकते हैं, मैं पशुपालक भाइयों के लिए हम क्या मानते हैं कि मुर्गी पालन के साथ अगर टर्की पालन करते हैं तो कितना मददगार साबित हो सकता है और क्या देखें?
हम्म। जी जी बिल्कुल।
लगेगा यहाँ पर मतलब चलिए हाँ जी।
जी बिल्कुल, किसान भाई से मैं ये अनुरोध करना चाहूँगा, अगर वो मुर्गी पालन में आप अपना हाथ आजमा रहे हैं तो वो टर्की पालन में भी हाथ आजमाइए। बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, बहुत ज़्यादा क्या बेसिकली कहा जाए तो कुछ भी अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा साइज़ देखना है कि हम लोग को कितना स्पेस में किसको रखना है। जैसे बात किया जाए बर्ड का, तो एक बर्ड को हम लोग वन स्क्वायर फीट एरिया उसको देते हैं, इसमें तीन से चार स्क्वायर फीट देना है। तो कहने का मतलब क्या है, स्पेस रिक्वायरमेंट को थोड़ा ध्यान देना है। जो भोजन का बात है, जो फीड का बात है, जो फीड हम लोग पोल्ट्री को दे रहे हैं वही मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग जो है इसका भी करती है। इसका जो दाना होता है वो प्लेट के फॉर्म होता है, मतलब थोड़ा बड़ा बड़ा होता है। पोल्ट्री में थोड़ा डस्ट के फॉर्म में होता है, बस यही अंतर है। बाकी जो प्रोटीन रिक्वायरमेंट है, एनर्जी रिक्वायरमेंट है, वो लगभग लगभग सेम होता है, थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है चूँकि बचपन में।
तो ये जो देसी मुर्गी पालन होता है उसके अलावा इसको टाइम ऑपरेट कितना तैयार होने में इसका
हम्म। इसका जो अगर फुल्ली मैच्योर वेट कहा जाए तो जैसे मुर्गी जो अंडा देना चालू करती है बीस सप्ताह में करती है, ये ट्वेंटी फाइव वीक्स और थर्टी वीक्स ऑनवर्ड्स ये चालू कर देती है। और जो मार्केटेबल एज है, मार्केटेबल एज जो देसी बर्ड का है, लगभग इसका पंद्रह से सत्रह वीक में ये भी रेडी हो जाती है। पंद्रह सत्रह वीक में आप इसको आराम से बेच सकते हैं।
इसको भी अच्छा उसको
मार्केटेबल एज और बॉडी वेट लगभग लगभग मिल जाता है देसी बर्ड के कंपैरिजन में।
तो सब कुछ करीब करीब जो नॉर्मल देसी मुर्गी पालन कर रहा है हमारे कर, कर रहे हैं हमारे किसान भाई, उसी की तरह टर्की पालन भी कर सकते हैं। फ़ायदा ये है कि एक ही समय के साथ जो मीट की थोड़ा सा रहता है वो थोड़ा सा ज़्यादा रहता है टर्की में, और इसके मीट का भी मांग रहता है, किलो पे 300-400 भी, कई जगह चार सौ पाँच पाँच सौ रुपये किलो भी बिकता है इसका मीट। तो ये एक फ़ायदा है। तो आप अगर मुर्गी पालन कर रहे हैं तो इसका भी पालन करिए, और साथ ही साथ मछली पालन कर रहे हैं तो और भी फायदे का सौदा है, क्योंकि डॉक्टर साहब ने जिस तरह से बताया कि इसके आवाज़ में कुछ ऐसी जादू है जो मछलियों में हलचल पैदा कर देता है और जो ठंडी में विशेष तौर से इसके आवाज़ काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगा। और भी बहुत कुछ जानकारियाँ आपको लगातार kisan tak पे मिलती रहेगी, लेकिन टर्की से जुड़ी हुई ये जानकारी और भी कई इससे जुड़े हुए अहम जानकारियां हम आपको डॉक्टर साहब के माध्यम से दिलाने का प्रयास करेंगे। लेकिन अभी टर्की में बस इतना ही, और भी टर्की से जुड़े हुए कुछ और भी किस्से कहानियां बहुत कुछ होंगी जो इसकी जानकारियां वो सब कुछ आपको हम बताते रहेंगे। तो दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।